लो स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब मैं हूं सुमीत और वेलकम टू माई चैनल मैमेलिया वर्ल्ड तो स्टुडेंट्स आज की इस वीडियो में आप देख रहे हैं सेक्सवल लिपोड़क्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स की पार्ट वन एमसीक्यू सीरीज यह जो एमसीक्यू सीरीज है आपको सीवीटी और भी कई सारे कमपर्टेटिव एक्जाम में हेल्फूल होगी और आप अगर इस MCQ को पहले अपने से सॉल्फ करते हैं तो आपको अपनी प्रिपरेशन की भी आपको तैयारी की भी आपको पता चलेगी क्या आपकी तैयारी कैसी है तो Sexual Reproduction in Flowering Plant से बहुत सारे पार्ट्स बनेंगे तो आप एक एक पार्ट को इन सारे कोश्चन को जरूर सॉल्फ करिए क्योंकि इसमें सारे कोश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंस हैं जो कि सारे कही न कहीं एक्जाम में कोई न कोई कमपर्टेटिव एक्जाम में आये हुआ है आप इस स्क्रीन पे वो सारे कोश्चन को पहले पढ़ेंगे और फिर आंसर को भी देंगे तो स्टूरेंट्स आप देखिए स्क्रीन पे लिखा हुआ है डबल फर्टिलाइजीशन एक्स एक्सिबीटेट बाई आप समझ रहा कोश्चन डबल फर्टिलाइजेशन क जो प्रोसेस होती है वो किन में होती है एलगी में होती है डबल फर्टिलाइजेशन आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा डबल फर्टिलाइजेशन की जो प्रोसेस है वो एक्सिबीटेट बाई मतलब किसमें पाई जाती है एलगी में पाई जाती है फंगस यानि फं इसका answer क्या होगा 4, angio-sperm क्योंकि angio-sperm जो होगी वह characteristics features होती है double fertilization की डबल fertilization की जो process होती है वह angio-sperm में होती है ठीक है confirm आप समझ पाएं बहुत ज्यादा important है first question का answer आपको पता चला आप move करते है student second question की और second question भी आप इस्क्रीन पर पढ़ पा रहे होंगे second question क्या है functional mega spore in an angiosperm developed into जो functional mega spore है angiosperm में वो किसमे developed हो जाता है functional mega spore जो होता है आप पढ़े होंगे mega sporogenesis और mega gametogenesis तो जो mega spore है ये functional mega spore है आपको ध्यान में आना चाहिए 4 mega spore बनते हैं जिसमें से 3D generate हो जाते हैं 1 mega spore functional होता है वो developed उसमें वो functional mega spore होता है angiosperm में वो किसमें developed हो जाता है embryo में develop होता है कि endosperm में कि ovule में कि embryo sac में आप answer अपने दिमांग में सोच के हमको बता सकते हैं कि answer क्या होगा आप try करें इस question का answer क्या होगा पहले आप पहले question को read करके इस question को खूद आप answer में search करके बता सकते हैं तो students इसका answer होगा 4 इसका answer होगा embryo sac जो functional mega spore है angiosperm में वो develop into embryo sac embryo sac में develop हो जाती है ठीक है students आप answer को match भी कराते रहेंगे अपने साथ-साथ तो चलिए next question की तरफ move करते हैं next question आपके screen पर आया होगा आप next question का answer बता सकते हैं embryo sac is to यहाँ पर आप देखिए embryo sac is to ovule as मतलब जैसे की embryo sac ovule में होता है ठीक उसी प्रकार आपको बताना है कि enter में क्या होता है यह dash-dash में आपको fill करना है आप question का meaning समझ पा रहे होंगे कि जैसे ovule में embryo sac होता है वैसे enter में क्या होता है enter में stamen होता है कि filament होता है कि pollen grain होता है कि endrocium होता है आप question को पहले द्यान से सुन लिजे embryo sac is to ovule मतलब embryo sac is to ovule as मतलब embryo sac ovule में जैसा होता है वैसे enter में क्या होता है इसका answer आप बता पाएंगे इसका answer क्या होगा आप सोचिए थोड़ा इसका answer को हमको पहले थोड़ा साब search करके हमको answer बताईए अगर आ रहा होगा तो बहुत ज़्यादा important question है इसका answer होगा 3. pollen grain इसका answer क्या होगा बता 3. pollen grain pollen grain होता है enter के अंदर embryo sac female gamit होता है जो की ovule के अंदर होता है ठीक उसी प्रकार enter के अंदर pollen grain होता है जो की male gamit होता है ठीक है confirm हुआ आपको answer move करते है next question की ओर next question भी आपके screen पे आ गया है next question का भी आप answer दीजे next question भी आपका answer देख आप स्क्रीन पे पढ़िए next question क्या लिखा होगा है the ovule यहाँ पे आप पढ़िए read करिए the ovule of an angiosperm is technically equivalent to जो angiosperm में ovule होते हैं वो technically किसके equivalent होते हैं आप समझे question आपको answer देना होगा आप answer पहले बताईए आप answer को पहले ध्यान से question पढ़के सारे options को पहले अच्छे से read करिए फिर आप answer बताईए the ovule of angiosperm is technically equivalent to मतलब जो angiosperm में ovule होता है वो technically किसके equivalent होता है किसके equivalent का मतलब मतलब इसमें से जो options है वो किसके equivalent ovule होता है mega sporengium के या mega sporeofil के या mega spore mother cell के या mega spore के इसका answer correct क्या होगा बिटा इसका answer correct होगा one यानि one का मतलब आप समझ रहे है mega sporengium mega sporengium को ही ovule कही जाती है mega sporengium का ही another name क्या होता है mega sporengium का ही another name ovule होता है आप समझ पा रहे है मेगा इस पूर एंजियम इसका आंसर होगा ठीक है आप समझ पाएं चलिए बढ़ते नेक्स कोस्चन की और नेक्स कोस्चन भी आप इसके स्क्रीन पे आ रही होगी आपके नेक्स कोस्चन को पहले आप अच्छे से रीट करेंगे फीड आंसर देंगे बहुत ज्यादा इंपोर्टन कोस्चन है डबल फर्टीलाइजेशन इस डबल फर्टीलाइजेशन क्या होता है आप पहले एक एक करके सारे आपसंस को रीट करिए fusion of two male gametes of pollen tube with two different eggs जो fusion होता है दो male gametes का दो pollen tube में दो different egg के साथ या second options होगा fusion of male gametes with two polar nuclei या third options होगा fusion of two male gametes with one egg या fourth options होगा sing amy and triple fusion क्या answer होगा आप पहले इस question को properly सारे options को read करिए और फिर हमको answer आप बताइए क्या answer होना चाहिए आप अपने इसाब से answer आपके mind में क्या आ रहा होगा आप answer को पहले थोड़ा सा question को read करके answer को search करिए और answer को अपने दिमाग से solve करके हमको बताइए sing amy and triple fusion आपको पता होगा कि जो pollen tube बनती है तो उसमें दो gamits होते हैं एक fuse करता है एक cell के साथ और form करता है जाइगोट जाइगोट आगे चलके transform हो जाती है embryo में और embryo से आगे चलके seed बनती है और जो second वाला male gamit होता है male gamit वो fuse करता है polar nuclei के साथ या वेजिट जो होता है second nucleus ये इंटर करता है polar nuclei या secondary nucleus के साथ जिनकी ploidy 2n होती है और वो fuse करता है n यानि इनकी ploidy कितनी हो गई 3n triploid होता है इंडो sperm form करता है triploid इसी को जैसे इनको क्या बोलते है triple fusion आप यहाँ देखिए triple fusion लिखा हुआ है तो आप answer को search कर पाए होंगे इसका answer होगा for singammy and triple fusion double fertilization के बारे में बात कर रहा है ठीक है आपको answer confirm पता चला होगा अब move करते next question की और next question भी आप read कर सकते हैं apparatus synergy cells से निकलती है finger like projection होती है आप देखियोंगे synergy cells female के embryo sac में embryo sac में आप देखियोंगे दो synergies होते हैं एक cell के left और right side दो synergies होते हैं उसमें finger like projection निकला होता है जिनको filly form apparatus का जाता है तो उस filly form apparatus का function क्या होता है अब बताईए screen पे देख क्या options इसका answer क्या होगा guide the entry of pollen tube या recognize the suitable pollen at stigma या stimulated division of generative cell या produce nectar इसमें से आपको answer क्या होना चाहिए आपका answer क्या होगा इस आपके हिसाब से आप इसके question क्या answer क्या आप समझ पा रहे हैं तो इसका जो बिटा correct answer होगा वह होगा options यानि one question का जो या answer होगा ये one होगा इसका proper answer होगा guide the entry of pollen tube ये pollen tube की entry को guide करता है जब pollen tube माइक्रो पाइलर इंडसे entry करती है embryo sac में तो ये जो philly form apparatus होते है synergic cells में वो इनको pollen grain या pollen tube को अपनी और attract करते हैं जब pollen tube इसमें इंटर करता है तो उनको एक guide करते हैं एक attraction एक मतला अपनी और आने के लिए path प्रोवाइड करते हैं तो इस हिसाब से इस cancer क्या होगा first guide the entry of pollen tube ठीक है आप समझ पाएं next question की और move करते है next question क्या है next question भी बहुत non albuminous seed is produced in non albuminous seed in में से किस में produce होती है आप जानते होंगे non albuminous या ex albuminous seed dicot seed को बोलते हैं जो dicot seed होते हैं वो non albuminous होते हैं क्योंकि उसमें जो albuminous होती है वो पूरी consume हो जाती है developing embryo को नरिश करने के लिए तो ऐसे seed कैसे होते हैं non albuminous या ex albuminous या non indo spermic seed होते हैं इसका अंसर आपको क्या होगा इसका अंसर पी होगा मेज होगा कैस्टर होगा और पीट होगा आपकी साबसे इसका अंसर क्या होना चाहिए इसका अंसर बेटा होगा first इसका अंसर होगा first P P जो है यह इसका अंसर होगा matter P यह non albuminous seed है जो की dic कॉछिट है ठीक है आपको समझ पा रहे आंसर अब भूफ करतें नेक्स कोश्चन की और नेक्स कोश्चन भी आप रीट करिए और इसका अंसर देने की कोशिस करिए next question क्या लिखा हुआ है pollen tablets are available in market for जो pollen tablets होते हैं market में available होते हैं वो कीज़ परपच से market में available है उनका काम क्या है ex-situ conservation करते हैं in-situ fertilization करते हैं breeding programs के लिए और supplementing food के लिए आपका answer क्या होगा आप answer को बताइए हमको आपका answer क्या होगा इसका answer proper जो correct answer होगा वोगा option 4 यह 4 वाला answer होगा supplementing food आपको पता होगा कि pollen tablets जो होगे वो बहुत ज़्यादा food supplement के तौर पर भी यूज़ किये जाते हैं pollen के tablets आते हैं pollen के syrup होती है जो athletes और जो horse riders होते हैं यह इनको use करते हैं as a food supplement इसमें बहुत ज़्यादा protein, carbohydrate यह सारी बहुत अच्छी खासी nutritional value होती है इनके tablets आते हैं pollen tablets syrup आती है energy drink आती है इसके बहुत सारे cosmetic values होती है तो answer क्या होगा बिटा 4 supplementary food ठीक है आप समझ पाएं options 4 होगा next question की remove करते हैं next question भी आपके screen पर आ गया है आप next question का answer दे पाएंगे which of the following is pollinated by water आपको बताना है कि इन में से कौन ऐसा है जो pollinate करता हो water के थ्रू water के थ्रू pollinate करने वाले यहाँ पे plant के name आपको बताने है यहाँ पे जितने options है उसमें से water के थ्रू pollinate कौन करता है तो इसका answer क्या होगा इसका answer होगा थर्ड जूस्टेरा थर्ड जो होगा वो जूस्टेरा aquatic plant होता है यह pollinate करता है water के थ्रू आप समझ पार है इन में जो pollination होता है वो water के थ्रू होता है तो इस सारे question को आप जरूर solve करिए बहुत ज्यादा important है और जो कि आप अगर सारे question को solve करेंगे इसके बाद आप second part को भी देखेंगे इसकी जितनी series होगी आप सारे series को solve कर लेंगे तो आपका 100% selection हो जाएगा क्योंकि सारे MCQs कहीं न कहीं exam में repeated है important है और पूछे जाते हैं और आप अगर इनको अपने से solve करते हैं तो आपको अपनी practice की भी पता चलेगी कि आप कितने practice में मतलब आप कितनी तयारी में हैं अगर आपको ये सारी question के answer आपको पता चल गया होगा या आप proper correct answer बताए होंगे तो आपकी तयारी बहुत अच्छी है आप ऐसे ही सारे practice set को solve करिए और जरूर 100% आपका selection हो जाएगा ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही अब next वीडियो आप watch करिए इसके बाद second part की और ये सारी वीडियो आप जरूर solve करेंगे और ऐसे ही वीडियो के लिए आप channel को subscribe कर लिजे like कर दीजे जिससे ही ये सारी वीडियो आप तक मिलती रहे ठीक है students thank you